हलो दोस्तों गूड पॉर्णिंग स्वागा थिक वाँ फिर से आप सभी का है MZT Education में दोस्तों आज है 15 मार्च आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 15 मार्च 2022 के Most Important Current Affair के Questions के बारे में पूरी वीडियो डेटेल में आपको समझाए गई है अगर वीडियो पसंदा है तो वीडियो को लाइक और सेयर जरू कर दिना चैनल पर नहीं आए हो चैनल को सब्सक्राइब करो बैल आइकन को प्रेस करो जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेसन आप तक पहुंचता रहे इस वीडियो की पीडियो फाइल और डेटेल्स के साथ क्वेज मिलेगी आपको हमारे अप्लिकेसन एम्जेटी एप पर तो गूगल प्ले श्टोर पर जाए और एम्जेटी एप डाउनलोड कीजे वही पर से आप हमारी एबुक्स ले सकते हैं वीडियो कोर्स को भी प्राप्त कर सकते हैं चलिए बात करेंगे लास्टी के कुशन की लास्टी का मेरा पहला कुशन था आपसे मैडिसन फ्राम इसका योजना किस राजी सरकार की योजना है तो ये तेलंगाना राजी सरकार की योजना है दुनिया का सबसे वेससितम हवाई इड़ा कौन सा है दुबभई इंटरेंटन êर्पोर्ट दोनों ही questions के बारे मेरे में बहुत सारे लोगों ने आप सभी लोगों को ऐसे ही डीटेल में आणसर करना है जो भी कुशन पूशा जाए रोज आना डिटेल अंसर करना है साथी साथ सभी लोग को बहुत बहुत धन्यवाद जिन जिन लोगोंने बधायां दी हुई है 5 लाग सब्सक्राइबर पूरा होने पर चलिए बात करेंगे आज की दिन के कुशन स्कीम आज का हमारा पहला कुशन है अंतराष्टी ये गडित दिवस कब मनाय जाता है Most Important Day है International Mathematics Day कब मनाय जाता है तो ये दोस्तों मनाय जाता है 14 March को 14 March को प्रतेक वर्स Math की बारे में अवेर्नेस फैनालने के लिए Internationally ये मनाय जाता है तो अंतराष्टी ये गडित दिवस या Mathematics Day अच्छा इसको एक और नाम से जाना जाता है अंतराष्टी ये पाई दिवस ठीक है ये पाई आप जानते हो ना पाई एक सिंबल होता है इस टाइप से ठीक है तो इस दिन को International Pi Day भी कहा जाता है क्यों कहा जाता है अब देखो इसके पीछे logic है ये इसी दिन Mathematics Day क्यों मनाय गया अगर आप से पुछा जाए तो आप याद करने का बहुत ही अच्छा तरीका जान सकते हैं Pi का मतलब आप जानते हो Pi की value क्या होती है 3.141 करके होती है ठीक है तो क्या वह दिक्कत होगी नहीं इसकी value क्या है Pi ही तो है ठीक है ना तो इसी लिए हम लोग Pi दिवस भी से कहते हैं 3.141 ये दिन चुना गया ये ध्यान रखना है मार्च 14 इसी लिए चुना गया है तो फिलाल ये पूरी डिटेल से इसको आप देख सकते हैं आप पर एक important चीज है थीम वो है mathematics unites important है थीम याद रखना है छोटी है important है अच्छा ये तो international mathematics day हुआ अगर पूछा जा कि national mathematics day कब मना जाता है तो याद रखना 22 दिसंबर को मना जाता है स्री निवास रामा नुजन जी की जैनती के अउसर पर अभी मैंने आपको बताया था रामा नुजन पुरुसकार किसे मिला था अभी mathematics के लिए रामा नुजन पुरुसकार मिला था दोस्तो नीना गुपता को किसे नीना गुपता को अच्छा एक नीना गुपता दोस्तोए एक्ट्रेस भी है, लेकिन ये एक्ट्रेस वाली नहीं थी, जो नीना गुपता एक्ट्रेस हैं उन्होंने पुस्तक लिकी हुई है अभी हाली में सच कहूं तो, तो वो पंचायत वाली नहीं, यहाँ पर नीना गुपता जो है है, वो mathematics सुधी दिवस अता मनाया गया और 3 मार्च को World Wildlife Day मनाया गया Most Important इसके अलावा 4 मार्च को National Safety Day मनाया गया 8 मार्च को International Women's Day मनाया गया इसकी theme important है Gender Equality Today for a Sustainable Tomorrow मार्च महिने के दूसरे बुद्धवार को दोस्तो धुमरपान निसे दिवस मनाया जाता है और वहीं मार्च मन के दूसरे गुरुवार को Third Day को मनाया जाता है World Kidney Day विस्व गुर्दा दिवस और इसकी theme तीजबार की Kidney Health for All 10 मार्च को CISF का स्थापन दिवस मनाया गया CISF Raising Day ओके चलिए बात करते हैं Questions 2 की हाली में कहाँ पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने 11 खेल महाकुम का उधगाडन किया है तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने अभी हाली में गुजरात में गुजरात के अहमदबाद में 11 खेल महाकुम का उधगाडन किया हुआ है खेल महाकुम का ये 11 संसकर्ण था 2010 में सुरुवात भी इन्होंने ही की थी इसकी सुरुवाती संसकर्ण का भी उद्गाडन इन्होंने ही किया था 2010 में तब ये गुजरात के CM हुआ करते थे आज वर्तमान में PM है नरेंद्रमोदी जी तो इन्होंने 11 संसकर्ण का उद्गाडन किया भी हाले में सरदार पटेल स्टेडियम आमदाबार में आपको अगर याद हो तो सरदार पटेल इनकलेब के बारे मैंने आपको बताया था देखिए नरेंद्रमोदी स्टेडियम क्रिकेट स्टेडियम है बीच में नरेंद्र मोधी Cricket Stadium दुनिया का सबसे बढ़ा Cricket Stadium है लेकिन जो वो Sport Inclayb है ना, उसका नाम है सरदार पतेल Sport Inclayb यहां से समझ जिएगा, Internet इस्पोर्ट Inclayb जो होता है उसके अंतरगत, बहुत सारे खेलों के लिए Pichis बनाई गये रहती है ठीक है न, जैसे बैठमिन्टन का كोड़ हुआ, टेनिस का कोड़ हुआ, टेबल टेनिस, बहुत सारे गेम के लिए और उसी में एक गेम है क्रिकेट, तो क्रिकेट के लिए जो स्टेडियम बना हुआ है, मोडे रा ईस्टेडियम जो कि पहले था और नाम मदल करके नरेंदर मोधी स्टेडियम किया गया, तो यह स्टेडियम जो है क्रिकेट वाला, यह है दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम, लेकिन अगर पूछा जाए कि पूरे के पूरे इंकलेब का क्या नाम है, तो आप पताएंगे सरदार पटेल इंकलेब, ठीके न, तो सरदार पटेल इंकलेब को हो, यह सरदार पटेल इस्टेडियम को हो, और अगर क्रिकेट की बात की जाएगी, तो नरेंदर मोधी क्रिकेट इस्टेडियम आपको बोलना है, समझ में आया, चलिए, तो फिलाल जब यह शुरू हुआ था, तो 16 खेल और 13 परतिभागियों के स शुरू हुआ था, लेकिन आज 36 समान खेल इसे जुड़ चुके हैं, और 26-13 स्पोर्ट्सपीस में सामिल हो चुके हैं, अब गुजरात आया है, गुजरात के बारे में जान लो, गुजरात देखो के मैप में, यहाँ पर है गुजरात, यह अपनो बॉर्डर सेर करता है तो तो किसे किसे, रायस्थान से, मध्यपरदेश से और महराष्टरा से, महराष्टरा से ही अलगी हुआ था, एक मैं 1960 को, ठीके ना, तो एक मैं 1960 को दोनों राज्यों का स्थापना दिवाज़ी मना जाता है, गाधी नगर, इसकी राजधानी है, भूपेंद पर्टेल जी, बी जानते हैं यह आप लोग अगला दिखते हैं, हाली में किस बैंक ने SHG बैंक लिंकेज के लिए राश्ट्रिय प्रुसकार जीता, तो अभी हाली में जम्मो एन कस्मीर बैंक ने दोस्तों SHG बैंक लिंकेज के लिए नेशनल अवार्ड जीता हुआ है, ये नेशनल कहां पर दिया गया, ने दिल्ली के विज्ञान भॉन में इसे दिया गया, अंतराष्टी है महिला दिवस के अवसर पर जो कारिकर माज़ित किये जा रहे थे, उसी के तहट इसे भी दिया गया, सुएम सहता समूझ जो होती हैं ने दोस्तों ये महिलाओं के तवरा होता है, म प्रमू कस्मीर बैंक के बारे में बात करें, 1938 में स्थापित हुआ था, स्रीनेगर में हैटकोटर है, M.D. और C.U. हैं बलदेव प्रकास से, अगला कुशन, इसरो दोरा कितने चात्रों को यूविका कारेकरम 2022 के लिए चैनित किया जाएगा, तो इसरो का बहुचरचित दोस् साहरी से भी इसमें सामिल किया जाएंगे, ऐसा कोई बाउंडरिसन नहीं है, कि साहर वाली नहीं सामिल हो सकते, यूविका है क्या, यूविका दोस्तों, यूविका दोस्तों, यूविका विज्ञानेक कारेकरम, फिर से, यूविका विज्ञानेक कारेकरम, यानि Young Scientist Program, तो यूथ है, उनको कैसे Space Science के बारे में बताया जाए, Space Technology के बारे में बताया जाए, इनके बारे में जो भी इनको Basic Need है, Basic Information है, उसको प्रवाइड किया जाए, जैसे यह जान सके कि कैसे क्या होता है, ठीक है, इस रो के दोरा इस रो किया गया है, इस रो आप जानते हो, भारत का Space Agency है, तो इस रो का फुर्वाम Indian Space Research Organization, अस्थापना कब होई थी, 15 अगस्त के दिन होई थी, 1969 में, हैटकॉर्टर कहां पर है, बैंगलुरू में इसका हैटकॉर्टर है, और अभी S. सोमनात जी इसके नए बने हैं, अध्यक्ष, तो S. सोमनात जी का भी नाम आपको याद रवाना किया गया, तो अभी हाली में GI Tag प्राप्त कस्मीरी कालीन को दोस्तों, जर्मनी के लिए रवाना किया गया है, जर्मनी भेजा गया है, कस्मीरी कालीन को, कस्मीरी कालीन दोस्तों बहुती खास प्रोडक्ट है, कस्मीर का हाथ से बनाया जाता है, मैनमेड होता है, ठ पॉइंट प्याद रखेंगे अच्छा इसमें QR code system add कर दिया गया है इससे दोस्तों इस QR code को scan करने के बाद इसके पुरी details मिल सकेगी कहां पर बनता है कैसे बनता है process क्या होता है या इसकी खासियत क्या-क्या है सारी चीजें इसमें मिल जाएगा prize और इससे black marketing नहीं हो इसमें का कि black marketing ना हो उसका promotion किया जाए globalization किया जाए ठीक है तो यहां पर QR code system इसमें add कर दिया गया है जिससे कारिकर, निर्माता, बुनकर, जिला सब कुछ इसमें details रहेगा फिलहाल GI tag आया है तो GI tag को समझो GI tag मतलब geographical indication tag जब कोई product एक ऐसा product हो जिससे उसकी ख्याती इतनी ब तो फिर उस product को GI tag दे दिया जाता है सरकार सोचती है कि उस product को क्यों ना globalize किया जाए और ज़्यदा branding की जाए इसके अलामा उसकी black marketing को रोका जाए तो इस वैसे GI tag दे दिया जाता है ठीक है तो कस्मीरी कालीन देखिए कस्मीरी कालीन हो गया तो आप यहां से पता चल रहा ह आपको कि कस्मीर में यह कालीन जो होता है वहां आपका वो famous होता है इसकी और ज़्यदा branding की गई चर्चे में आया है ठीक है तो लोग वहां को खरीदने का प्रयास करेंगे और फिर वहां के जो किसान होंगे जो मजदूर होंगे जो इससे related होंगे उनका अर्थवस्ता भी स किसे दिया गया है यह आप कमेंट करके बताओगे ओके चलिए बात करते हैं अगले गुशन की जियाई टैग पर वीडियो बने हुई है आपको सर्च करना है सिंपली जियाई टैग मिल जाएगी वीडियो कई सारी वीडियो ठीक है ना चलिए फिलहाल हम लोग बात करेंगे जर्मनी की जर्मनी बेजा गया है जर्मनी से आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले तो दो पॉइंट रिवाइज कराना चाहूंगा एक तो दुनिया की पहली हाइड्रोजन ट्रेन यही चलाया इसके अलावा दुनिया की पहली ड्राइवर लेस ट्रेन ठीक है ना ये भी चल है साम को ही तो पताया था मैंने बंडारे वाले सिरीज में आपको European Union का जो भी मिंबर होगा उसमें उसकी currency जो होगी वो Euro होगी एक currency पर यह लोग विश्वास करते हैं जर्मनी के Chancellor अभी बने है एडॉफ स्कोल्ज एडॉफ स्कोल्ज यह नए Chancellor है जर्मनी के याद रखना है पहले अंजला मार्गेल थी अगला कुशन दिख लेते हैं EPFO ने 2021-22 के लिए PF जमा पर ब्याजदर घटा कर कितने प्रस्ट किया यह important कुशन है EPFO ने दुस्तो 2021-22 के लिए PF जमा पर ब्याजदर घटा करके 8.1% कर दिया है पिछली साली यह 8.5% पर था अब 8.1% पर कर दिया गया है ठीक है 2021-22 के लिए EPFO यान Employees Provident Fund Organization जिसे कहते हैं क्रमचारी भविसी निदी संगठन इसने Provident Fund पर जो जमा पर ब्याजदर होती है वो घटा दी है PF आप जानते हो ना कटता है सेलरी से सरकारी जो Employee होते हैं उनकी सेलरी से तो फिर उसी की जो PF जो कटता है तो उस पर जो ब्याजदर मिलती है बहुत यासान लेंगविजम समझो जो ब्याजदर मिलती है वो ब्याजदर घटा करके 8.1% अब कर दी गई है पहले ये 8.5% हुआ करती थी इसके बारे में आप डेटेल में जानना चाते हो तो अभी 2-3 दिन पहले विपेन सरने दोस्तों इसी चैनल पर आपको वीडियो दी हुई थी इसके बारे में पुरा इंफर्मेशन दिया हुआ था डेटेल में समझाया हुआ था कि होता क्या है कैसे क्या प्रोसस होता है ठीक है ना तो आप जा करके देख सकते हो चैनल पर फिलाल आके देखते हैं अच्छा एक चीज और द्याद रखना कि पिछले 4 दसक से सबसे कम व परसेंट है ठीक है वरना इससे ऊपर ही रहा कर देती है अगला हाली में NFRA का अध्यक्ष किसे नियूप किया गया तो NFRA नेफराजी से कहते हैं आम बोलचाल भासा में इसके अध्यक्ष नियूप किया गय है अजय भूशर पांडे जी अजय भूशर पांडे यहाँ पर आडिटिंग पेसे के लिए एक सोतंत्र बॉडी के रुप में काम करता है। इस बॉडी का काम यह होता है कि कोई भी जो कमपनिया है, उसका financial detail क्या है, उसकी समिक्षा करना, उनसे अगर जरूरत पड़े तो इस पस्टी करण भी मांग सकतना, ठीक है, साथ ही साथ, उनका जो भी audit हो, audit report वगरा, यह सब की जाज करने और जो भी अगर मालो, उसने कोई fault पाय जाता है, तो उसके लिए action लेने के लिए भी यह सोतंत्र होता है, मतलब इसको power मिलती है, तो उसके यह अध्यक्ष हैं, अजय भूर्शन पांडे जी, RRB NTPC course की बारे में मैं आपको बताना चाहूंगा, RRB NTPC batch CBT2 के लिए खास्तों से यह चल रहा है, तो जो इस student RRB NTPC CBT2 की preparation कर रहे हैं, वो इस batch को join कर सकते हैं, GKGS plus current affair special batch है, जाए एप में, MZT app में देखिए, हर एक video detail में आपको समझाई जा रहे हैं, बहुत ही सांदार तरीके से target है, 50 में 50, हाली में किस bank ने hashtag लक्ष्मी for लक्ष्मी पहल सुरू की, तो अभी हाली में HDFC mutual fund ने दूस्तों, hashtag लक्ष्मी for लक्ष्मी पहल सुरू की है, यह महिलाओं के लिए सुरू किया गया है, especially end-to-end महिलाओं के नेतिरत वाली, यह वित्तिय सरसकती करण पहल है, इसमें होगा क्या समझेए, एक मिस्ट गाल सेवा के रुपे यह काम करेगा, जो भी women investor होंगी, अगर उनको कोई मदद चाही होगी, कोई साब ही advice चाहिए होगा, तो वो miss call देंगी, उनको female financial expert से यह connect कराएगा, जो निकटतम होगा, निकटतम इसके office में connect कराएगा, और वो इनके सवालों का जवाब देंगी, ठीक है, तो पूरा तरीके से यह end-to-end महिलाओं परही बेजड है, इसलिए इसका नाम रखा गया है, hashtag लक्ष्मी for लक्ष्मी पहल, हजज़ेप्ची बैंक का ही दोस्तों एक unit है, हजज़ेप्ची mutual fund, हज़ेप्ची बैंक के स्थपना 1994 मुए होती, मुंबई में headquartered है और ससिधर जग्दिसन इसके अध्यक्ष है, अगला कुशन, किस केंद्रिय मंत्री ने virtual smart grid knowledge center का सुभारम किया, तो अभी हाली में केंद्रिय मंत्री आरके सिंग जी ने, केंद्रिय उर्जा मंत्री आरके सिंग जी ने virtual smart grid knowledge center का सुभारम किया हुआ है, यह दिखना है आपको image में यहीं है, केंद्रिय उर्जा मंतरी, तो इन्हों नहीं अभी हाली में Virtual Smart Garage Knowledge Center का सुभरम किया हुआ है ये Power Grid के द्वारा डिजाइन किया गया है या इसी के द्वारा बनाया गया है ओके, Power Grid एक महारत्न कंपनी है इसका पूरा नाम होता है Power Grid Corporation of India Limited अस्थापना 1989 में हुई थी गुडगाओं हरियाना में इसका हेटकोटर है और CMD हैं कांधी कुपा स्रीकांथ अगला कुशन है किस राजी सरकार ने मचली उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए नाबाड के साथ समझाता किया नाबाड के साथ समझाता दोस्तो किया है ओडिसा राजे सरकार ने नाबाड क्या होता है पहले इसको समझो नाबाड का पूरा नाम होता है National Bank for Agriculture and Rural Development तो इसके साथ अभी हाली में ओडिसा सरकार ने समझोता किया है क्यों मचली उत्पादन को मचली उत्पादन को कैसे बढ़ावा दिया जाए मचली उत्पादन को कैसे बढ़ावा दिया जाए मचली उत्पादन के कैसे basic infrastructure बिल्ड किये जाए इसके लिए नाबाड के साथ समझोता हुआ है नाबाड केसा अपना 1982 में हुई थी हेटकॉर्टर मुंबई में है और अध्यक्ष है गोविंद राजलू चिंटावा क्लियर है ओडिसा के बारे में अगर आप जानना चाहोगे तो मैप में देख लेना आप यहाँ पर है ओडिसा ओडिसा अपना बार्डर किसे किसे सेयर करता है ये अपनो बार्डर वेस्ट बंगाल से सेयर करता है इसके अलामा दुस्तु झारकंड से 36 गर से और आंदरप्रदेश से भी अपनो बार्डर सेयर करता है कलियर है भुनिसोर यहाँ की राजधानी है जोकी फरस्ट सिटी बनी थी 100% COVID-19 vaccination की important point है इसको आप याद रखेंगे बाकी आपको details यहां पर दिख जाएंगी चलिए बस ये तो था हमारा आज का दिन का top 10 current affair के questions I hope आपको वीडियो आई होगी पसंदा कर पसंदाई है तो इसे like कीजिए, share कीजिए, comment करके हमें बताइए जरूर की कैसी लगी है वीडियो, क्या कुछ देखना चाहते हो आप, क्या कुछ सुधार चाहते हो आप इसके अलावा दोस्तो questions अब दडड़े में जाते जाते हैं दोनों questions का अंसर करते जाना प्रभार नर्सिम्हन से पहले Colgate, Pumulative, India Limited के CEO और EMD कौन थे? यानि किसकी जगा पर प्रभार नर्सिम्हन नियुक की गई है साहित्य 822 में कितने विजयताओं को साहित्यकाद्मी प्रशकार प्रदान किये गई है दोनों questions है important, दोनों के बारे में आपको जो पता हो डेटेल में जरूर अंसर करना MZT app इंस्टाल कर लो, वहीं पर हमारे बहुत सारे paid batches हैं इन में से आप किसी को भी जोइन करना चाहते हो, तो ले सकते हो GS batch मैं personally recommend करना आपको, अगर आप इसको लेते हो, दो सालों तक GS के बारे में आपको सोचने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी चले, तो MZT app पर ही सारे चीज़े मिलेंगी, आप इन सब पर फायदा उठा सकते हो, डेली साम को मैं आता हूँ, बंडारा लेकर के खाना किलाने के लिए, इसके बाद जस्ट आट बजे आपको गागर में सागर लेकर किसी जाई जाती है, पाने पिलाने के लिए तो खाना पाने दोनों कीजे साथ में, हमारे साथ MZT education के साथ बहुत ज़्यादा improvement आपको देखने को मिलेगा, सिर्फ और सब 10 दिनों में ही, चले, बस पिला लगते हैं, इतना ही वीडियो में, मिलेंगे अगले दिन के वीडियो में, तब तक लिए, नमस्कार जहें, दे मात्रम